ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचु ग्यानेंद्रियों और पांचु करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नवदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्धात्मिक महात्व तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महात्वपूर्ण स्थान है, विशेश महात्व है। रूप में दर्शा है गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रोंभा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कबच कहा गया। इसलिए प्रतेक देवी आईरवेद की भाशा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संजालन, उचित और साफ क करने का काम करती हैं। आईरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुर्गा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करनी चाहिए। संपूर्ण विश्व ही देवियों के स्वरूप हैं। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं, वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे, तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब भल देने वाले स देवि मा का पंचम स्वरूप यानि इसकंद माता अर्थाद अलसी। नवदरुगा का पांचवा स्वरूप इसकंद माता हैं। जिनें पारवती एवं उमा भी कहते हैं। ये आउशदि के रूप में अलसी में विद्धमान है। ये वात, पित, कफ, रोगों की नाशक अलसी को हम फ्लैक सीट्स भी कहते हैं। अलसी एक ऐसा खाद्य पदार्थ है जिसका सेवन जिस रूप में किया जाए फायदेमन ही होता है। अलसी के बीच और पाउडर में कई ऐसे अशदिय अगुण मौजूद होते हैं जो कई बीमारियों से शरीर को निजा दिलाते हैं अलसी में कई ऐसे पोशक कत्व होते हैं जो मानो शरीर के लिए स्वास्थ वर्धक हैं। अलसी, ओमेगा 3, फैटी एसिड, बिटामिन B1, प्रोटीन, फाइबर, मेगनेशियम, मेगनीज, फासफोरस, सेलेनियम, आइरन इत्यारी का एक बढ़िया श्रूथ है। भरपूर म मात्रा में ओमेगा 3, फैटी एसिड मौझूद होने से अलसी हमारे शरीर के इम्मिन सिस्टम को मजबूत करता है और हमारे शरीर को कई बीमारियों से बचाता है। खाली पेट अलसी खाने से पेट साफ होता है और पाचन क्रिया मजबूत होती है। अलसी में हाई फाइवर और लो काईबरोहाइडेक्ट होता है जो वजन कम करने के लिए काफी फाइदे मन माना जाता है। प्रचूर मात्रा में फाइवर का सेवन करने से तोचा पर नमी और सुंदरता बरकरहर रहती है। अलसी के बीच का नियमित रूप से सेवन करने पर खराब कोलिस्टराल कम ह होते हैं। अलसी में मौजूद फाइवर घूल जाती है और इंसान में अत्यदिक भूक मिटाती है जिसके कारण इसमें वजन को कम करने की शम्ता आती है। यदि नियमित रूप से इसका सेवन किया जाए तो ये फाइवर पेट को भर देती है और मस्तिश्क तक ये निरकने में मदद करता है। इससे हिर्दे की धमनियों में जमा कोलेस्टाल घटने लगता है और ब्लट सर्कुलेशन बहतर होता है जिसकी वज़ा से हार्ट्रेक की संभावना बहुत कम हो जाती है। फाइवर युग्थ होने की वज़े से अलसी पाचन तंत्र के लिए भी चमतकारी साबित होता है। इसके सेवन से पेट संभधी वीमारियां जैसे डायरिया, कब्स, सूजन में राहत मिलती है। अलसी के बीज को नाश्चन में खाने की भी सलाह दी जाती है। अलसी में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, फाइवर होता है, अलसी में मौझूद फाइवर पाचन क्रिया को संयमित भी रखती है, अलसी का प्रियोग कर कैंसर से भी बचाव किया जा सकता है, अलसी के तेल में मौझूद एंटी आक्सिडेंट कैंसर के खतरी को कम करता जाहर है कि अलसी में ऐसे तत्तों मौचूद होते हैं जो हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं जो कैंसर पहलाने वाली कोशिकाओं को बढ़ने से रोबता है आज के बदलते परवेश में हर दूसरे इंसान को डाइबिटीस की समस्या होती है ऐसे में अलसी का ब्लट शुगर लेवल को नियंतरित करता है एक चमच अलसी का एक महिने तक नियमित रूप से सेवन करने से रक्त में शुगर की मातरा कम होती है कोलेस्टरॉल घट जाता है बदलते मौसम की वज़े से एकसर लोगों में सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है अगर जुकाम करने में मददगार होती है इसके सेवन से गले और श्वास नली में जमा हुआ कफ पिघल कर बाहरा जाता है अलसी का पौधा बिटामिन B से भरपूर होता है यह बिटामिन तुचा के लिए काफी अच्छा होता है इससे तुचा का रुखा पंदूर होता है और तुचा में जमा काती है साथ ही ओमेगा 3 के वज़ा से चेहरे के दाब धब्बे भी सही हो जाते हैं तुचा के लावा अलसी नाखून और आखोन को भी फाइदा पौँचाता है विटामिन और ओमेगा 3 का फाइदा तुचा के साथ-साथ बालों को भी होता है इससे जड़ते हुए बा होती हैं हजार गुडों वाली अलसी आखों के लिए भी फायदेमंद है जिन लोगों की आखों में सूखे पन के शिकायत होती है उन्हें अलसी के तेल का प्रियोग खाने में करना चाहिए इससे आखों में काफी फायदा पहुंसता है अगली कड़ी में देवी मा के छठ्वे स्वरूप मा कात्याईनी की चर्चा होगी और बताएंगे आपको मा कात्याईनी के आउशधिय महत्तु के बारे में यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि अभी सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा की किरपा आप पर सदयों भनी रहे जै मादूर के